हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज जो हम बात करने वाले हैं dydroboon tablet के बारे में। दोस्तों dydroboon tablet के इस्तेमाल करने से कौन-कौन से फ़ायदे होते हैं, इस टैबलेट के अंदर कौन-कौन से इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए गए हैं, इसके इस्तेमाल करने से कौन-कौन से साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं और कितनी मात्रा में इस dydroboon tablet को इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। दोस्तों dydroboon tablet की बात करें तो इसको लाइफ स्टार फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा इसको मैन्युफैक्चर किया जाता है। दोस्तों इंग्रेडिएंट की बात करें तो इसके अंदर dydrogesteron 10 M G Indian pharmacopoeia के अकॉर्डिंग इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों प्राइस की बात करें तो पाँच सौ रुपये में ये दस टैबलेट का पूरा एक स्ट्रिप आता है। दोस्तों इसका जो प्राइस है समय के हिसाब से इंक्रीज़ होता रहता है। इस समय जो इसका प्राइस है वो इधर मैंने आपको बता दिया है। दोस्तों बात करते हैं इस dydroboon tablet को कब और कैसे कितनी मात्रा में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इस टैबलेट को महिलाओं के लिए बनाया गया है। दोस्तों ये जो टैबलेट है उन महिलाओं के लिए होती है जिन महिलाओं में बांझपन की समस्या रहती है। दोस्तों जो महिलाएं मां बनने चाहती हैं मगर मां नहीं बन पाती हैं तो उनके लिए ये टैबलेट बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों महिलाओं के अंदर जो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स पाया जाता है, यदि किसी महिला के अंदर इसका स्तर कम हो जाता है तो उसके स्तर को बैलेंस करने के लिए दोस्तों ये टैबलेट बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों प्रोजेस्टेरोन जो हार्मोन्स होता है जो महिलाओं में पाया जाता है प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए उसका बहुत बड़ा रोल रहता है। दोस्तों उसके साथ साथ इस टैबलेट को जो दिया जाता है जिन महिलाओं में मासिक धर्म से संबंधित यदि कोई समस्या रहती है तो उस कंडीशन में भी दोस्तों ये टैबलेट बहुत अच्छा काम करती है। उसके साथ साथ दोस्तों ये टैबलेट जो है उन महिलाओं के लिए भी बहुत अच्छा काम करती है जिन महिलाओं में मिसकैरेज की समस्या रहती है, जिन महिलाओं के बार-बार गर्भपात हो जाता है। तो दोस्तों ये जो टैबलेट है गर्भपात की जिन महिलाओं को समस्या रहती है, बार-बार गर्भपात हो जाता है, तो उसको दूर करने का भी ये टैबलेट काम करती है। उसके साथ साथ दोस्तों जिन महिलाओं में गर्भाशय में कोई समस्या रहती है तो गर्भाशय के स्तर को में सुधार लाती है ये टैबलेट, उनकी प्रजनन क्षमता को बढ़ाने का काम करती है। और जो महिलाएं जल्दी प्रेग्नेंट होना चाहती हैं या बच्चा कंसीव नहीं कर पा रही हैं तो उनके लिए टैबलेट ये बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों दोस्तों इस टैबलेट के जो मेन मेन फ़ायदे हैं वो इधर मैंने आपको बता दिए हैं। बात करते हैं इस टैबलेट को डॉक्टर के द्वारा महिलाओं में कितनी मात्रा में इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। इस टैबलेट को जो दिया जाता है महिलाओं को सुबह शाम एक एक टैबलेट खाना खाने के बाद या खाना खाने से पहले इस्तेमाल करने की सलाह दी जाती है। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो मतली हो सकती है, सिर दर्द हो सकता है। ये इसके कुछ कॉमन से साइड इफ़ेक्ट है जो इस्तेमाल करने किसी किसी महिला में देखने को मिल सकते हैं। अगर आप इस टैबलेट का इस्तेमाल करती हैं तो अपने डॉक्टर की देखरेख में ही करें, खुद से इस टैबलेट का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। I hope मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।